अस्सलाम वालेकुम। आज से ना मार्केट से ढोकला लाना ही बंद, लाना ही क्यों जब मैं आपके लिए लाई हूँ free online cooking class cookingkiabcd में इतना स्पंजी सॉफ्ट ढोकला बनाने की रेसिपी। अगर आप इसे पहली बार भी बनाने वाले होंगे ना तो मेरी गारंटी है कि आप पहली बार में ही इतना परफेक्ट बनाएंगे कि आप मार्केट से लाना भूल ही जाएंगे। जिन्हें लगता है ना ढोकला बनाना बहुत ही मुश्किल है, बैटर ठीक से बनता नहीं है, पफी नहीं होता, जालीदार ढोकला नहीं बनता है, तो आज मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिए, पूरे टिप्स के साथ मैंने बताया है। तो देखिए किस तरह से जालीदार बना हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे लिए है मैंने एक बर्तन, जिस बर्तन में हम बैटर डालने वाले हैं, ढोकला बनाने वाले हैं, उसे सबसे पहले ऑयल लगा कर लेना है। बताती हूँ क्यों। आप इसे कुकर में भी बना सकते हैं, कुकर में जो डिब्बा होता है उसमें भी बना सकते हैं। तो दूसरी तरफ हमें यहाँ पे पानी गर्म करने के लिए रख देना है। तो आप जिसमें भी स्टीम देने वाले हैं उसमें पानी गर्म करने के लिए रख दीजिए और उसके ऊपर एक स्टैंड रख देना है ताकि ढोकला अच्छे से स्टीम हो जाए। डायरेक्ट पानी में नहीं रखना है और गैस की फ्लेम लो पे रख के उसे पानी को उबाल आने देना है। आप करते हैं यहाँ पे ढोकला बनाने की तैयारी। तो यहाँ पे एक मिक्सी जार लेना है और उसमें डालना है डेढ़ कप बेसन का आटा। बेसन का आटा लेने से पहले उसे अच्छे से छान कर लेना है और हल्का पुश करना है, दबा कर लेना है। हल्के हाथों से भरा हुआ बेसन नहीं लेना है। तो इसी तरह से मैंने हल्के हाथों से दबाते हुए डेढ़ कप लिया है। उसी के साथ एक चम्मच नमक लेंगे और साथ में दो चम्मच यहाँ पे चीनी लेनी है। आप चाहे तो यहाँ पे पीसी हुई चीनी भी ले सकते हैं। तो ध्यान रखिए जिस तरह से मैंने मेजरमेंट बताया है उसी मेजरमेंट के साथ आप ढोकला बनाएंगे तो ये चार लोगों के लिए बनकर तैयार होगा। साथ ही दो से तीन चुटकी उतनी हींग लेनी है और दो चुटकी उतनी हल्दी। हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालनी है, नहीं तो कलर चेंज होगा या फिर उसका जो लाल कलर में पैचेस होते हैं ना ढोकला बनाते ही, वो सारे प्रॉब्लम आएंगे। तो लिमिट में ही हल्दी डालनी है। जिस कप से हमने बेसन लिया है उसी कप से सिर्फ एक कप पानी डालना है। तो ध्यान रखिए कि डेढ़ कप बेसन के लिए सिर्फ एक कप पानी लेंगे और इसे मिक्स करेंगे चम्मच की सहायता से। आप इसमें डालेंगे एक नींबू का जूस, करीबन वो दो से तीन टेबलस्पून होना चाहिए। साथ में एक हरी मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि ये ढोकला बनाने के बाद ना अंदर से फीका लगेगा ना ऊपर से, इसीलिए सारी चीज़ें हमें डालनी है। तो अब देखिए इन सब चीज़ों को पीस कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने पीस कर ले लिया है। मिक्सी जार को ना चालू बंद करते हुए इसे पीस कर लेना है। तो देखिए इस तरह से ये बैटर होना चाहिए। चार से पांच बार मिक्सी जार को चालू बंद करते हुए पीस कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से बैटर बन गया है। अब इसे एक बड़े से बर्तन में निकालेंगे, उसमें डालेंगे इनो। तो हम यहाँ पे इनो का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो देखिए इनो फौरन ही एक्टिव हो जाता है, फ़ौरन ही फूलने लगता है। तो यहाँ पे हमें बहुत ही ज़्यादा जल्दबाजी करनी होती है। जितने जल्दी ये एक्टिव हो जाता है, उतनी ही जल्दी ये डीएक्टिव भी हो जाता है, जिसकी वजह से ढोकला बनने में प्रॉब्लम हो जाती है, पैचेस पड़ जाते हैं, जालीदार नहीं बनता है। तो इसे इस तरह से 30 से 40 सेकंड तक हमें मिक्स करते रहना है ये पफी होने तक। अगर आप इनो नहीं डालने वाले हैं तो एक चम्मच खाने वाला मीठा सोडा और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल सकते हैं। तो आप फ़ौरन ही इसे जिसमें हम ढोकला बनाने वाले हैं उसमें डाल कर लेना है। तो देखिए इस तरह से पफी बन गया है। तो इसी तरह से बहुत ही जल्दबाजी के साथ इसे पानी के ऊपर रख देना है। तो देखिए इसे मैंने ढक कर रख दिया है। गैस की फ्लेम मीडियम करनी है और मीडियम करके इसे 20 मिनट के लिए रख देना है। तो देखिए यहाँ पे 20 मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसे चेक करेंगे टूथपिक की मदद से या चाकू चम्मच की मदद से। तो ये किसी भी चीज़ को चिपकना नहीं चाहिए, इतना हमें इसे पका कर लेना है। तो ये 20 मिनट में अपने आप पक जाएगा, उससे ज़्यादा पकाने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो मैं इसे सभी जगह से चेक कर रही हूँ, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि साइड से पक जाता है और बीच में पकता नहीं है। तो इसलिए इसे सभी जगह से चेक करेंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देना है, पानी में से निकाल कर लेना है। तो देखिए पूरी तरह से ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद इसके किनारे ना अपने आप ही लूज हो जाएँगे, लेकिन फिर भी हम इसे यहाँ पे चाकू से इसके किनारों को लूज करके लेंगे इस तरह से। जब तक पूरी तरह से बर्तन ठंडा नहीं होता तब तक निकालना नहीं है, और जब हम स्टीम देते रहते हैं तब बीच बीच में बिल्कुल भी चेक नहीं करना है, 20 मिनट बाद ही चेक करेंगे, क्योंकि आदत होती है ना बीच बीच में चेक करने की, तो नहीं करना है। अगर करेंगे तो जो इनो डाला है वो डीएक्टिव हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से बर्तन के ऊपर प्लेट रख देनी है और हल्का सा टैप करना है, गोल घुमाते जाना है, तो ये फौरन ही निकल जाएगा इस तरह से। तो देखा बर्तन में बिल्कुल भी चिपका नहीं है। तो देखिए अब ये कितना स्पंजी बना हुआ है, आपको दिख रहा होगा किस तरह से इसमें जाली बनी हुई है। इसी तरह से बना कर लेना है हमें ढोकला। तो जो हमने हरी मिर्च डाली थी वो भी है, अगर आप चाहे तो उसे इसी के साथ या फिर निकाल कर भी खा सकते हैं। तो देखिए कितना स्पंजी बना हुआ है, बहुत ही बढ़िया, जिस तरह से मार्केट में होता है ना उसी तरह से बना हुआ है। अब ना इसे कट करके लेंगे। तो आपको जिस साइज में भी इसे कट करना है उस साइज में आप इसे कट कर सकते हैं किसी भी शेप में। तो देखिए चाकू डालते ही नहीं कितना नर्म हो रहा है, फौरन ही चाकू उसके अंदर घुस रहा है। तो देखिए इस तरह से आपको देखने से पता चल रहा होगा कि ये कितना स्पंजी बना है। तो मेरे तरीके से इसे ज़रूर बनाकर देखिए। तो मैं इसे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। सबसे पहले इसे कट करना है, साइड में रखना है, उसके बाद इसका तड़का लगाना है, मीठा वाला तड़का। अगर आप नहीं भी लगाएंगे और इसे इसी तरह से भी खाएंगे ना तो ये बहुत ही टेस्टी बनेगा, क्योंकि हमने उसमें सारी चीज़ें डाली ही हुई है। तो देखिए कितना स्पंजी है।
वीडियो देखने के बाद ना फ़ौरन ही किचन में जाइए और इसे फटाफट से बनाइए। बस मार्केट से इनो ही तो लाना है हमें। अब मैंने इसे कट करके ले लिया है। अब यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, उसके अंदर डाल दिया है एक चम्मच तेल। तेल गरम भी हो गया है, उसमें डालेंगे एक चम्मच राया। तो राया इस तरह से तेल में फूलना चाहिए। उसके बाद अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लंबाई में या फिर छोटे टुकड़ों में कट किए हुए हरी मिर्च डालनी है, साथ में कड़ी पत्ता तो 10 से 12 पत्ते डालने हैं। उसी के साथ ना इसे अच्छे से मिक्स करके लेना है, गैस की फ्लेम लो पे ही रख के। साथ में यहाँ पे पाव या आधा ग्लास पानी डाल कर लेंगे और उसके अंदर डालेंगे चीनी। तो चीनी हमने बैटर में भी डाला था तो ज़्यादा मीठा ना बनाते हुए हमें सिर्फ यहाँ पे एक चम्मच चीनी डालनी है, मिक्स करके लेना है और पानी को अच्छे से बॉईल होने देना है। तो देखिए यहाँ पे पानी बॉईल हो गया है, अब गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। और अब इसे चम्मच से हम इस बनाए हुए ढोकले पर पानी को डालते जाना है। तो ज़्यादा भी पानी नहीं डालना है, ज़्यादा पानी डालेंगे तो ये चिपचिपा हो सकता है। तो बस हल्का सा पानी डाल कर लेंगे। जो प्रॉब्लम होती है ना कि ढोकला खाते ही गले में चिपक जाता है, तो इसीलिए इसके ऊपर ना इस तरह से मीठा तड़का दिया जाता है ताकि ये गले में चिपके ना और ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। तो उसी के साथ पानी डालने के बाद यहाँ पे हरी धनिया पत्ती साथ गार्निशिंग करेंगे, बारीक कट करके लेना है। उसी के साथ यहाँ पे नारियल का भूरा भी डालना है, ये ऑप्शनल है नारियल का भूरा और धनिया पत्ती आप चाहे तो डालिए या फिर ऐसे ही खा सकते हैं। तो देखिए दिखने में कितना मज़ेदार स्पंजी लग रहा है, ऐसा मन कर रहा है कि सभी के सभी मैं ही खा जाऊं। तो देखिए स्पंजी बना हुआ है ना। अगर आपको इस वीडियो से सचमुच ढोकला सीखने को मिला होगा तो ही मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बनाने के बाद कमेंट करना है। साथ ही साथ बहुत सारे लोगों को शेयर कीजिए जिन्हें ढोकला बनाना नहीं आता है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि कुकिंग रिलेटेड इस चैनल से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो इसी तरह से खाना बनाते रहिए और खाते रहिए। जज़ाकल्लाह खैरू।